Hello my dear students, I am Rajveer Singh Rathore, your English trainer. आपका स्वागत है हमारे चैनल English Blaster में। आज हम फिर से आपके लिए एडवांस structure का क्लास लेके आए हैं, है ना, एडवांस English structure का क्लास लेके आए हैं जो कि काफ़ी important और काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाला है। इसलिए आप वीडियो को स्किप बिल्कुल नहीं करेंगे, शुरू से लेके अंत तक देखेंगे ताकि आप भी अपने English में, अपने English speaking में कुछ जोड़ सके और जल्दी से English बोल सके। ठीक है, चलिए हम आते हैं अपने structure नंबर 21 पे। हमारा structure है लिटिल लॉन्गर। लिटिल लॉन्गर का मतलब होता है थोड़ी देर। क्या होता है? थोड़ी देर। क्या होता है? थोड़ी देर। चलिए इससे sentences कैसे रहेंगे, जैसे मुझे थोड़ी देर खेलने दो, मुझे थोड़ा थोड़ी देर बोलने दो, मुझे थोड़ी देर सोने दो। इस प्रकार के sentences को हम कैसे बनाएंगे, इसको English में कैसे ट्रांसलेट करेंगे, इन चीज़ों को देखेंगे। इसके लिए मैंने एक structure बनाया, लेट मी प्लस वर्ब की पहली फॉर्म, उसके बाद लिटिल लॉन्गर। ठीक है, जैसे मुझे थोड़ी देर सोचने दो, ठीक है, मुझे थोड़ी देर सोचने दो, तो लेट मी थिंक, मुझे सोचने दो, कितना देर, थोड़ी देर, तो लिटिल लॉन्गर, तो let me think little longer. ठीक है, वैसे ही मुझे थोड़ा थोड़ी देर सोने दो, तो let me sleep little longer. ठीक है, नेक्स्ट है हमारा मुझे थोड़ी देर बात करने दो, तो क्या होगा, let me talk little longer. मुझे बात करने दो, कितना देर, लिटिल लॉन्गर, थोड़ी देर। बात समझ आ रही है? एकदम आसानी से ये structure आप लिखेंगे। ठीक है, इसको नोट करेंगे, कॉपी करेंगे। नेक्स्ट है हमारा मुझे थोड़ी देर खेलने दो, इसकी अंग्रेजी आप कमेंट बॉक्स में करेंगे। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट हमारा structure नंबर 22, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। क्या है? गेट मी। गेट मी का मतलब होता है दिलवा दो। क्या बोलेंगे, इसकी हिंदी सेंस क्या आएगी, दिलवा दो। गेट मी मतलब दिलवा दो। ये दिलवाना का मतलब यहाँ पे ये है कि खरीद दो, ठीक है ना, दिलवा दो मतलब खरीद दो। ठीक है, कैसे सेंटेंस रहेगा इससे देखते हैं। सेंटेंस रहेगा मुझे एक लहंगा दिलवा दो, मुझे एक कार दिलवा दो, मुझे एक फ़ोन दिलवा दो, मुझे एक कॉपी दिलवा दो, मुझे एक मार्कर दिलवा दो, मुझे एक घड़ी दिला दो, दिला दिलवा दो, सॉरी दिलवा दो, दिला दो नहीं, दिलवा दो। ठीक है, जैसे तो इसका structure हम कैसे बनाएंगे, गेट मी प्लस आइटम, जो आपको चाहिए, जो आपको चाहिए। जैसे मुझे एक लहंगा दिलवा दो, ठीक है, मुझे एक लहंगा दिलवा दो, क्या बनाएंगे, get me a lehenga, get me a lehenga. बच्चों यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि लहंगा का स्पेलिंग कभी-कभी L E H E N G A lehenga भी होता है, स्कर्ट भी होता है, बहुत सारे लहंगे के मतलब लहंगा का जो वर्ड होता है वो बहुत सारा होता है, इसलिए कंफ्यूज नहीं होना। ठीक है, मुझे एक लहंगा दिलवा दो तो गेट मी अ लहंगा। मुझे एक बाइक दिलवा दो, क्या बनेगा, गेट मी अ बाइक। और आपके बनाने के लिए मैंने ये सेंटेंस लिखा है, पापा मुझे एक फ़ोन दिलवा दो। इसकी English आप कमेंट बॉक्स में क्या करेंगे बच्चों, फ्रेम करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और हमारा सहयोग करें। जय हिंद, जय भारत।